पांच स्थान पर भोलेनाथ को जल चढ़ाने का सही तरीका है। इस तरीके से अगर आपने जल चढ़ाना शुरुआत कर दिया है इन पांच जगहों पर, तो आपकी कामना, जिस भी कामना से आप जल समर्पित कर रहे हैं, वह कामना आपकी ज़रूर पूरी होगी, चाहे वो कोई भी कामना हो। ये पांच स्थान ऐसे हैं। तो हम वीडियो अब शुरुआत करते हैं। तो स्वागत है आपका Moditi official चैनल में। मैंने पूरा वीडियो में जल चढ़ाते हुए दिखाया है ताकि आप अच्छे से समझ जाए, कंफ्यूज ना हो, ध्यान से देख लीजिएगा। और भी कुछ पूछना हो तो मुझे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। यह पांच स्थान का गुरुजी ने स्वयं बताया है, ठीक है। मैंने अपने मन से नहीं बता रही हूँ, गुरुजी ने बताया है। उनको देखकर समझकर फिर आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ। सो दोस्तों, मैं मंदिर पहुँच चुकी हूँ। ये मेरे घर के सामने का शिव मंदिर है। यहाँ मैं रोज़ मंदिर पर जल चढ़ाने जाती हूँ। तो देखिए, जो भोलेनाथ जी की शिव पिंडी का सीधा हाथ रहता है, उधर गणेश जी का स्थान होता है। ये अपनी ये पूरी जो बनी हुई है शिव जलाधारी, इसमें सीधा हाथ गणेश जी का रहता है, उल्टे हाथ तरफ कार्तिक भगवान जी रहते हैं, बीच में माँ अशोक सुंदरी रहती है, चौथे स्थान में माँ पार्वती और पांचवें में भोलेनाथ जी की शिवपिंडी। ऐसे करके हमें पांच स्थान पर जल अर्पित करना है। तो पहले मैंने दीपक प्रज्वलित करा है। आप पूजा करने जाते हो तो पहले दीपक प्रज्वलित जरूर करा करो। दीपक जलाने के बाद ही पूजा शुरुआत करना चाहिए। अब देखिए, मैं जल चढ़ाना शुरुआत करती हूँ, आप आराम से देखिएगा। पहले मैं गणेश जी को चढ़ाऊँगी, फिर मैं कार्तिक जी को चढ़ाऊँगी और फिर मैं माँ अशोक सुंदरी को चढ़ाऊँगी। और फिर माता जी का जो शिवपंडी के जो नीचे का हिस्सा रहता है वो माता जी का हस्त कमल रहता है, माँ पार्वती का हस्त कमल रहता है, वो चौथा स्थान होता है। ये देखिए, एक, दो, तीन और चार। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए जल अर्पित करना चाहिए हमें। और पांचवा भोलेनाथ जी की शिवपिंडी पर। पर मैं क्या करती हूँ, समी पत्र भी लेके गई हूँ। तो समी पत्र पहले समी पत्र अपनी कामना कह के समी पत्र अर्पित करती हूँ भोलेनाथ जी को, फिर उसके बाद मैं जल अर्पित करती हूँ। जल अर्पित करने के बाद फिर मैं एक समी पत्र फिर से अर्पित करती हूँ। ये समी पत्र चढ़ाने का भी तरीका है, अपनी कामना कहकर आप इसे चढ़ा सकते हो। ये मैं खुद स्वयं करती हूँ उपायों को, वही उपाय मैं आपको करने को बताती हूँ, क्योंकि जिन उपायों से मुझे भी फ़ायदा मिलता है तो मैं चाहती हूँ आप सभी को भी फ़ायदा मिले। गुरुजी सच में बहुत अच्छे अच्छे उपाय बताते हैं जिससे हमारे सारे दुख तकलीफ दूर हो जाती है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, जय श्री महाकाल जरूर लिख के जाइएगा।